वालो व्यूबाइज, हमने चक रूट कर दिया है अपने अधर वाटोल से अब जा रहे हैं ओम कारश वह दो बाल पूरी पैमिली स्टक घुट रहो है आपने हमारे साथ आप लोगे मरज़े कीजिए रास्ते में चाय और स्नैक्स के लिए हम यहां रुके यहां की चाय में डिकल पसंद नहीं आई तो प्लीज अवाद इस प्लीज हमने होटल की तरफ से मिले सप्राइज के को काट कर इस सफर में फिर से अपनी आनिवरसरी से अपनी परेट करी ऐड्रेंग चाह के साथ एफी अनिवें sì ये वा की आनिवेश्री आड़ी इस मिस्पी दूषाली घाड़ी में सेलिपार्शन है अंप्रालिश्बियू और अटि इसे ही हसते कारते हैं पाँचकर उमकारेश्वर जो कि इन दौर से है 80 किलोमेटर दूर और अगर रोड़ चाप आ रहे हैं तो आपको लग जाएंगे ठाई घंटे के आसपास मंदर की पार्किंग से लेकर मंदर तक जाने इन का डिस्टेंस से अप्रॉक्सिमेटली 400 मीटर तो आपको 10-15 मिनट उसमें भी लग जाएंगे उमकारेश्वर जोतिरलिंग शिफ जी के 12 जोतिरलिंग में से एक है और मध्यप्रदेश में महाकाल जोतिरलिंग के बाद दूसरा जोतिरलिंग है नर्मदा नदी के तक पर बनावा है जोतिरलिंग बहुत ही सुन्दर दिखता है और यह माना जाता है कि भगवान शिफ रात को यहां तिश्राम करने आते हैं जैसे ही यह मंदिर के अंदर आए मैं बता लगा कि तीन बज़ा यह मंदिर रोज बंद हो जाता है एक घंटे के लिए भगवान शिफ के श्रिंगार के लिए और यहां पीड भी बहुत सादा थी तो समय के को बचाने के लिए हमें पीड टर्शन करना ही उचीद समझा और हमने पीड पास इस लिए आप पीड पास ऑनलाइन भी बूक करा सकते हैं जो हो कि आपको पड़ेगा तीन सो रुपे पर परसन जैसे आप लाइन में लगेंगे आपको यहां और भी छोटे-छोटे मंदिर दिख जाएंगे जैसे कि यहां पेदार शमी देव का मंदिर और भी अन्य कई मंदिर और मुटियां आपको लाइन में दिख जाएंगे फाइनली तीस चैलेंज मिनट लाइन में लगने के बाद हमने किये गर ब्रह में दर्शन श्री ओंकारिफर जोतिर लिंके चलिए आपको भी कराते हैं उनकी दर्शन दर्शन तब में काफी अच्छे हो गए और वापसी में हमें बहुत अच्छे जूस वले भाईया मिले जिन्नों ने हमारे मंदिर के बारे में और बताया यह जन्में से पिजा हुआ है यह पर बहुत अच्छे हैं जल चड़ता है उसके बारा वीज तक बंदिर बने रहता है एक बीस से लेकर चार वे तक जल चलता है फिर उसको आद में सिंगार होता है जल चलता बंदिर चार विज लेकर चार अट वे तक जसन होते हैं फुलोग शिंगार के इसना नुस्तान करते हैं उसको में बहुत लगने के बाद में नो पास से नो चलिस तरह होते हैं जल बोलते वहार मादे और बोलता कितने वीवर्स हैं जो भी वीडियो देखे जिए क लाइक करें सब्सक्राइब करें में तो लाइक कर रहा हूं अब हैं और इसके दर्शन की भी बहुत मान्यत है तो अगर आप यहां आ रहे हैं तो ममलेश्वर मंदिर भी जरूर आए जो की सिर्फ 10-15 मिनट की वाकिंग डिस्तंस पर है यह जानते हैं ममलेश्वर मंदिर के बारे में कुछ यहां की लोकल दुकानदार से अच्छाई और यह पारा जोति लिंग में से एक जोति लिंग है रूम्तारी सर्व एंग मोई जोति लिंग है अब इसके बाद हम जा रहे हैं से अब यहां पालिंग में जाने हमारा टेंपो ट्राबलर खड़ा है और इसके बारे में जानते हुन्हों ने पुन जानकारी दिया उसके अपने अनिसाथ वह सकते हैं अब जानकारी पाया उठा कि अपना लाइनन से कर अपके अल्प कर पहें और हम जा रहे हैं जा रहे हैं अपने अन्प्रावले कि अन्पर आए उसका भी टूर आपको देंगे तो तो थोड़ी दर में हम अब रूकेंगे शाद लाइज के लिए और आ गहें हम पार्तिंग में बने रही हमारे शाड़